आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न हमारा है कि चित्र में दिखाई गई टेबल और गुटके के बीच अगर घर्षण गुणांक जीरो दशमलव दो हो तो दोनों डोरियों में तनाव के मान क्या क्या होंगे वो हमें बताना है। ठीक है, ये चित्र हमें दिया हुआ है तो इसको हम लोग हल करते हैं। यहाँ पे देखिए, पहले देखते हैं कौन कौन से बल लग रहे हैं इस पर ठीक है तो तनाव डोरियाँ दो हैं, दो घिरनियों से बधी हुई हैं। यहाँ से ये पंद्रह किलोग्राम का है तो इस पर इसका भार नीचे की तरफ कितना लगेगा, एम जी लगता है, एम जी यानी कि पंद्रह जी नीचे की तरफ लग रहा होगा, और इसका जो है पाँच जी ये नीचे की तरफ लग रहा होगा। इसका तनाव मान लेते हैं, क्योंकि दो डोरियां हैं तो दोनों में तनाव अलग अलग होंगे, तो इसलिए मैं इस डोरी में तनाव टी वन ले ले रहा हूँ और इस डोरी में तनाव टी टू ले रहा हूँ। ठीक है, ये भारी है, पंद्रह किलोग्राम का है, तो इसका मतलब है ये नीचे की तरफ जाएगा। ठीक है, मान लीजिए ये त्वरण से नीचे की तरफ जा रहा है, अगर ये नीचे की तरफ जा रहा है इसका मतलब ये ऊपर की तरफ जा रहा है। अब चूंकि ये पूरा सिस्टम जो है एक ही डोरी से, मतलब दो डोरियों से एक साथ बंधा हुआ है, इसलिए इनके त्वरण समान होंगे। जितने त्वरण से नीचे जाएगा उसी त्वरण से ये ऊपर जाएगा। ये पाँच किलोग्राम का है, अब ये नीचे जाएगा, इसका मतलब ये पाँच किलोग्राम वाला बॉक्स ब्लॉक जो है इस दिशा में जाएगा। अगर ये इधर जाएगा, यहाँ पे जो है घर्षण है, तो इसकी वजह से क्या होगा, घर्षण बल हमारा एफ जो है दाहिनी तरफ लगेगा। ठीक है, और साथ ही साथ ये पाँच के जी इस पर रखा हुआ है तो इसका एम जी भार जो है नीचे की तरफ लगेगा पाँच जी, और ये इस सतह पे रखा हुआ है तो एक अभिलंब प्रतिक्रिया बल आएगी ऊपर की तरफ, मैं इसको एन लिख देता हूँ। ठीक है, और कोई बल लग रहे हैं नहीं। हाँ, यहाँ पे देखिए, अब अगर यहाँ पे तनाव हमारा टी है तो यहाँ पे भी तनाव आएगा, उसकी दिशा कैसे दिखाते हैं, उसकी दिशा यहाँ पे ये टी वन हो जाएगा, ये टी वन है तो टी वन है होगा, ये टी टू है तो ये भी टी टू होगा। ठीक है, क्योंकि एक ही डोरी है तो तनाव इनमें समान होंगे। ये चीज़ हमने बना ली, ये बी डी बना लिया, ठीक है, फ्री बॉडी डायग्राम बना लिया। अब हम लोग लगाएंगे न्यूटन का द्वितीय नियम। ठीक है, तो न्यूटन के द्वितीय नियम से क्या है, एफ बराबर एम ए होता है। ठीक है, हम जानते हैं कि नेट बल जो है एफ नेट कुल बल जो है द्रव्यमान गुणे त्वरण के बराबर होता है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग पंद्रह किलोग्राम ब्लॉक के लिए, पंद्रह के जी ब्लॉक, ठीक है, उसके लिए देखते हैं। तो पंद्रह किलोग्राम ब्लॉक वाले के लिए देखिए तो क्या होगा, ये नीचे की तरफ जा रहा है तो पंद्रह जी को नीचे पहले लिखेंगे, जो जिधर मूव करता है उसको पहले लिखते हैं। पंद्रह जी माइनस टी वन बराबर एम ए होता है, नेट बल ये हो गया, पूरा बल ये हो गया, बराबर एम यानी कि द्रव्यमान यानी पंद्रह गुणे त्वरण ए हो गया। ठीक है, इसको समीकरण एक लिख देता हूँ। इसी प्रकार हम लोग दूसरा जो है पाँच के जी ब्लॉक के लिए, अब इसको लिए लिखते हैं पाँच के जी ब्लॉक। ठीक है, इसके लिए अगर न्यूटन का द्वितीय नियम प्रयोग करें तो क्या होगा, यहाँ से देखिए अब ये ऊपर की तरफ जा रहा है तो टी टू पहले लिखेंगे, तो टी टू माइनस पाँच जी ये नेट बल हो गया बराबर एम यानी कि पाँच इंटू ए, ठीक है, ये समीकरण दो हो गया, ठीक है। अब ये आ गया, अब पाँच के जी ब्लॉक जो कि टेबल पर रखा है इस ब्लॉक के लिए, ठीक है, देखें तो कौन सा बल कार्य कर रहा है इसमें हम लोग क्या करेंगे, न्यूटन के द्वितीय नियम से क्या है फोर्स को बैलेंस करेंगे। तो अब सबसे पहले वर्टिकल यानी कि समेशन एफ वाई जीरो होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि वाई दिशा में कोई गति नहीं हो रही है तो इसलिए कुल फोर्स का योग शून्य होगा, ठीक है, त्वरण नहीं होगा उसमें तो शून्य होगा, तो वाई दिशा में कोई गति नहीं हो रही, केवल एक्स दिशा में हो रही है, तो यहाँ पे क्या होगा, एन बराबर पाँच जी होगा, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा एन बराबर एम जी यानी कि पाँच जी, ठीक है, ये हो जाएगा। और यहाँ पे टी इस दिशा में गति हो रही है तो इसे यहाँ पे न्यूटन का द्वितीय नियम लगाएंगे एक्स दिशा में, ठीक है, तो एक्स दिशा में हम लोग एफ नेट बराबर एम ए लगाएंगे, ठीक है, जिस दिशा में गति नहीं हो रही है वहाँ पे हम लोग जो है एफ, एफ नेट बराबर शून्य लिखते हैं, ठीक है। तो अब देखो इधर जा रहा है तो टी वन को पहले लिखेंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा टी वन, ठीक है, minus T two, minus T two क्योंकि इसकी दिशा, इन दोनों की दिशा, अब इसकी दिशा इससे विपरीत है और एफ की दिशा भी इसी दिशा में है, एक और बल लग रहा है तो एफ भी लिखेंगे हम लोग, इसको भूल मत जाना क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स यानी कि घर्षण बल भी कार्य कर रहा है तो इसको भी ध्यान से लिखना है क्योंकि ये इन दोनों के बीच है तो इसलिए यहाँ पे लिख रहे हैं। बराबर एम ए, एम नेट बल ये हो गया बराबर एम यानी पाँच गुणे ए, ठीक है। ये तीन समीकरण हमारे हो गए, इन तीनों को हल करके हम लोग टी वन और टी टू का मान निकाल लेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, एफ का मान निकालेंगे। तो हमें पता है कि चूंकि एफ बराबर क्या होता है, घर्षण बल है, ये म्यू एन के बराबर होगा, ठीक है। अब ध्यान देना, ये हमारा घर्षण बल है, ठीक है, इसका मान म्यू एन के बराबर होगा, एन बराबर एम जी है तो म्यू का मान जीरो दशमलव दो है और एन का मान एम यानी कि पाँच जी है, तो यह आ जाएगा दस, और आसानी के लिए जी का मान दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले लेते हैं तो घर्षण बल है तो दस न्यूटन आ जाएगा, ठीक है। एफ का मान हमें दस न्यूटन मिल गया, समीकरण तीन है। तो यहाँ से अब देखिए समीकरण एक और दो को जोड़ देते हैं, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो टी वन पंद्रह जी माइनस पाँच G minus T one plus T two, देखिए एक बार जोड़ते हैं तो समीकरण एक धन समीकरण दो, समीकरण एक धन समीकरण दो, इन दोनों को जोड़ी थी। तो पहले है पंद्रह जी माइनस टी वन, पंद्रह G minus T one plus T two minus पाँच जी बराबर कितना है, यहाँ पे पंद्रह ए पा, पाँच ए है, दोनों मिलके बीस ए, पंद्रह पाँच बीस ए हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए पंद्रह में से पाँच गया, ये आ जाएगा आपका दस जी, ठीक है। तो ये हो जाएगा T two minus T one धन दस जी बराबर ये क्या हो जाएगा बीस ए, ठीक है। तो यहाँ से अब देखिए ये क्या होगा, यहाँ से अब हम लोग अब समीकरण तीन को देखिए, अगर समीकरण को जी की एफ को मैं जी लिखूँ यहाँ से तो तीन और इसको मैं चार दे देता हूँ, तो समीकरण तीन और चार को जोड़ देते हैं, तो यहाँ से टी वन और टी टू कट जाएंगे, तो समीकरण तीन और धन चार। यहाँ पे ये चार लिखा हुआ है, इसके नीचे मैं समीकरण तीन लिख देता हूँ। तो देखिए टी वन के नीचे टी वन और टी टू के नीचे टी टू लिखता हूँ तो माइनस टी टू है तो यहाँ से माइनस टी टू धन टी वन माइनस एफ़ यानी कि माइनस जी बराबर पाँच ए। ठीक है, ये हमारा समीकरण तीन है। इन दोनों को जोड़ दीजिए, जोड़ेंगे तो टी वन से, देखिए यहाँ से टी टू से टी टू कट जाएगा और टी वन से टी वन कट जाएगा आपस में। ठीक है, दस में से एक गया, कितना आएगा? नौ जी। नौ जी ये बराबर आ जाएगा बीस में से पाँच गया, सॉरी जोड़ रहे हैं ना, पन, ये हो जाएगा पच्चीस पच्चीस ए। ठीक है, तो ए बराबर कितना आ जाएगा आपका, यहाँ से हमें त्वरण ए बराबर मिल जाएगा नौ गुणे दस बटा पच्चीस। ठीक है, पाँच दूनी दस, पाँच पच्चीस पच्चीस, नौ दूनी अट्ठारह बटा पाँच आ जाएगा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, ये हमें पता चल गया ए का मान यानी कि त्वरण का मान किस त्वरण से दोनों घूम रहे हैं। अब इनका मान हम समीकरण एक और दो में रख के टी वन और टी टू का मान निकाल लेंगे। ठीक है, तो इसलिए समीकरण एक से, ठीक है, तो समीकरण ए में ए का मान रखने पर समीकरण एक क्या था हमारा, पंद्रह जी माइनस टी वन बराबर पंद्रह ए। ठीक है, पंद्रह जी माइनस टी वन बराबर पंद्रह ए, ए का मान अट्ठारह बटा पाँच है तो पंद्रह गुणे अट्ठारह बटा पाँच, पाँच तीन पंद्रह, अठारह तीन चौवन। ठीक है, तो यहाँ से टी वन बराबर हो जाएगा पंद्रह धाम एक सौ पचास, इसको इधर ले आते हैं, टी वन को उधर ले जाते हैं तो पंद्रह धाम एक सौ पचास माइनस चौवन, इसको घटाइए तो टी वन बराबर यहाँ से प्राप्त होगा छियानवे न्यूटन। आ गया हमारा आंसर। इसी प्रकार हम लोग टी टू निकाल लेते हैं समीकरण दो में रख के। ठीक है, समीकरण दो से, समीकरण दो क्या था हमारा, टी टू माइनस पाँच जी बराबर पाँच ए, ये समीकरण दो था। इसमें रखिए टी टू बराबर हो जाएगा पाँच गुणे ए का मान क्या है, अट्ठारह बटा पाँच धन पाँच गुणे दस हो जाएगा अट्ठारह, पाँच से पाँच कट जाएगा, ये हो जाएगा पचास, अट्ठारह और पचास कितने हो जाएंगे, अड़सठ न्यूटन। तो ये आ गया पहला हमारा छियानवे न्यूटन और टी टू आ गया अड़सठ न्यूटन। ये दोनों टी वन और टी टू के मान हो जाएंगे, यही हमसे पूछ रहा था प्रश्न में, तो ये दोनों आपके अभीष्ट उत्तर हो जाएंगे। ठीक है, थैंक यू।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।